कि देखिए मौसम काफी खराब हो चुगा है बारिस भी बूदे आ रही है अब हमको नहीं लगता है कि काम हो पाएगा कि देखो इधर काम भी चलना आए हमको लगता है कि बंद करवाना पड़ेगा ताकि भारिस आगया है दिक्कत हो जाएगी और आज अगर बारिस आए तो दो-तीन दिन काम तो बंद हो जाएगा जितना मिट्टी है सब जिली हो जाएगी और माटेरियल लाने में भी दिक्कत हो होगा देख सकते हैं जितना एक कार्य प्रगति पे है सब दो-चार दिन के लिए ठप हो जाएगा तो मैं तो यहीं कहूंगा कि अगर बारिस महा है तो अच्छा है देखिए इधर पिंथ विम भी की कास्टिंग भी हो गई है और खुल भी गया है और कुछ इधर अभी नई कास्टिंग होई है जिसकी अभी फर में नहीं खुले हैं जो कि कल खुलेगा और इस मुलाक में देखिए अभी बैक फिलिंग चल लाई है कुछ बची हुई है जिसे कल फाइनल किया जाएगा अब भूदे अब काफी तेज आने लगी अब लगता है कि यहां साइट पर से भी पड़ेगा क्योंकि आदमी भीगे तो नहीं ठंडी का मौसम है और तवियत खराब हो जाएगा कि बहुत दिक्कत होती है अगर बारिस हो जाए तो साइट वर्क कराने में क्योंकि आने जाने के जो साधन है जो मैटेरियल उटेरियन लाना पड़ता है उसमें बहुत कठ इसलिए बारिस में बहुत दिक्कते आती है का बता है हम आप लोग को कि अब देखिए लाइन मेंस अब अपना काम कर रहा है लाइट जला रहा है इनको नहीं पता कि आदा गंटाबाद बहुंकर बारिस आने वाली है तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए जय हिंद दोस्तों